इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Hizide-FM Tablet वैरिकाज नसों यानी कि बढ़ी हुई और मुड़ी हुई सतही नसें के उपचार में इस्तेमाल की जाने वाली एक प्रिस्क्रिप्शन दवा है। Hizide-FM Tablet भोजन के साथ या उसके बिना खुराक और अवधि में डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार लिया जाता है। आपको इस दवा को तब तक लेते रहना चाहिए जब तक आपका डॉक्टर सलाह देता है। यदि आप बहुत जल्दी इलाज बंद कर देते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिति और खराब हो सकती है। अपने चिकित्सक को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं, क्योंकि कुछ इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं। सबसे आम दुष्प्रभाव मतली, एलर्जी की प्रतिक्रिया, सिरदर्द और अपच हैं। इनमें से अधिकांश अस्थायी हैं और आमतौर पर समय के साथ हल हो जाती हैं। अपने चिकित्सक से सीधे संपर्क करें यदि आप इनमें से किसी भी दुष्प्रभाव के बारे में चिंतित हैं। यह चक्कर आना और नींद का कारण भी बन सकता है, इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता हो। इस दवा को लेते समय शराब पीने से बचें क्योंकि इससे आपकी नींद खराब हो सकती है। जीवनशैली में बदलाव जैसे धूम्रपान कम करना, व्यायाम बढ़ाना और स्वस्थ आहार आपको बेहतर परिणाम प्राप्त करने में मदद करेगा। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।